राम राम सभी को, वेलकम बैक टू चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो ये है ऑल न्यू hyundai की alcazar। इसके वेरिएंट की बात करें तो ये prestige वाला है, डीजल मैनुअल ट्रांसमिशन के अंदर, सेवन सीटर के अंदर। इस वेरिएंट के अंदर आपको मिलता है सेवन डिफरेंट कलर के ऑप्शन। आज जो मेरे साथ है इसका व्हाइट कलर है। कार के साथ मिल जाती है इस टाइप की आपको दो रिमोट कंट्रोल की, की के अंदर मिल जाता है आपको लॉक के लिए, अनलॉक के लिए। यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक हेडलाइट मिल जाती है, कुछ इस टाइप से ऑन हो जाएगी। अगर आपको वापस ऑफ करनी है तो एक बार अनलॉक दबाइए, ये बंद हो जाएगी। यहाँ से आप कार को बाहर से स्टार्ट भी कर सकते हैं और ऑफ भी कर सकते हैं। शर्त ये है कि आपका हैंड ब्रेक लगा हुआ होना चाहिए, कार न्यूट्रल के अंदर होनी चाहिए और कार को लॉक करना पड़ेगा। उसके बाद ये बाहर से स्टार्ट भी हो जाएगी और ऑफ भी हो जाएगी। होल्ड करके रखेंगे तो इसका आप बूट एक्सेस भी कर सकते हैं। मैं एक बार आपको कार को स्टार्ट करके बता देता हूँ। इसको आपको दो बार लॉक करना है कुछ इस टाइप से, और फिर यहाँ पे होल्ड करके आप इसको दबा के रखेंगे। उसके बाद हैजार्ड लाइट ऐसे ब्लिंक करेगी। कार स्टार्ट हो चुकी है और ऑफ करना है तो एक बार दबाएंगे, ये ऑफ हो जाएगी। इसको वापस लॉक करके दिखा देता हूँ। होल्ड करके रखेंगे तो इसका बूट एक्सेस कर सकते हैं। ऐसे वापस हैजार्ड लाइट ब्लिंक करेगी और अभी देख सकते हैं डोर्स जो हैं इसके लॉक हैं और पीछे से आप यहाँ से बूट एक्सेस कर सकते हैं। तो इस बटन को आप दबाएंगे तो यहाँ से आप आपका बूट एक्सेस कर सकते हैं। कुछ इस टाइप से ओपन हो जाएगा। ओपन होने के लिए यहाँ पे हाइड्रोलिक मिल जाते हैं। सीट के अंदर, लास्ट सीट के अंदर आपको फिफ्टी फिफ्टी का स्प्लिट मिल जाता है और मिडल वाली सीट के अंदर सिक्सटी फोर्टी का मिल जाता है। स्पेस की बात करें, अगर सारी सीटें अप रहेगी तो एक सौ अस्सी लीटर का मिल जाएगा और लास्ट वाली सीट आप फोल्ड कर देंगे तो यहाँ पे पाँच सौ अस्सी लीटर का बूट स्पेस मिल जाएगा। इनकेस आपको और ज़्यादा स्पेस चाहिए तो हम मिडल वाली सीट को आप फोल्ड कर देंगे तो यहाँ पे वन थाउजेंड प्लस का आपको बूट स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे आपको इसके अंदर पाने वाने मिल जाते हैं। इस वेरिएंट के अंदर आपको स्पेयर व्हील नहीं मिलता है, बट आपको यहाँ पे मिल जाता है इसके अंदर पंचर किट के लिए। तो आप अगर आपका टायर पंचर होता है तो ईजिली आप यहाँ पे पंचर लगा सकते हैं। बूट के अंदर आपको यहाँ पे हेलोजन सेटअप में लाइट मिल जाती है। यहाँ पे आपको हुक मिल जाता है और एक हुक आपको यहाँ मिल जाता है। पीछे वाले पैसेंजर के लिए यहाँ पे एसी वेंट्स के लिए मिल जाता है, जिसके अंदर आपको स्पीड कम ज़्यादा करनी है तो इस बटन से कर सकते हैं। टाइप सी मिल जाता है, फास्ट चार्जर साथ में आपको लेफ्ट साइड के अंदर, सॉरी राइट साइड के अंदर यहाँ पे आपको वन लीटर की बोतल के लिए स्पेस है, छोटा मोटा सामान और रख सकते हैं। और इधर भी आपको सेम देखने मिलता है, बट इस साइड आपको यहाँ पे इसके अंदर यूएसबी पोर्ट नहीं मिलता है। तो यहाँ पे स्पेस की बात करूँ तो यहाँ पे अगर किसी की हाइट अडल्ट के अंदर फाइव सिक्स से फाइव सेवन रहने वाली है तो यहाँ पे कंफर्टेबली बैठ सकता है। अगर किसी की हाइट जैसे मेरी हाइट है फाइव इलेवन तो यहाँ मैं थोड़ा अनकंफर्टेबल हो सकता हूँ, लॉन्ग जर्नी पे मैं नहीं जा सकता। कोई दो सौ तीन सौ किलोमीटर होगा तो मैं इजीली यहाँ पे बैठ के जा सकता हूँ। वैसे तो ये बच्चों के लिए ज़्यादा बेटर रहने वाली है। ये सीट भी आपको फोर वे एडजस्ट मिलती है, जिसके अंदर आप रिक्लाइन कर सकते हैं सीट को, और एडजस्टेबल हेडरेस्ट के लिए मिल जाता है दोनों सीट के अंदर। और यहाँ पे आपको सीट बेल्ट पॉइंट के लिए मिल जाता है और मिडल वाली सीट जो है उसके लिए सीट बेल्ट पॉइंट यहाँ मिल जाता है मिडल वाले पैसेंजर के लिए। पीछे से कार का डैशबोर्ड कुछ ऐसा देखने मिलता है और चाबी लेते हैं और यहाँ से पूरा पैक मिल जाता है, यहाँ से पकड़ के आप इसको बंद कर सकते हैं। तो कार की बैक प्रोफाइल कुछ ऐसे देखने मिलती है। और इसकी रियर टेल लाइट की बात करें तो ये आपको कनेक्टेड मिल जाती है, या alcazar इनसाइड लिखा हुआ मिल जाता है। इसकी rear tail light, indicator light ये आपको एलईडी मिल जाती है। यहाँ पे आपको hyundai का लोगो मिलता है, यहाँ पे आपको वाइपर मिल जाता है, डिफोगर मिल जाता है, हाई स्टॉप लैंप आपको यहाँ मिलता है और शार्क फिन एंटीना यहाँ पे पियानो ब्लैक के अंदर मिल जाता है। यहाँ पे आपको छोटा सा स्पॉइलर मिल जाता है। पीछे साइड में यहाँ पे चार पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। इसके अंदर आपको दो नॉन फंक्शनल रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको रिवर्स लाइट मिल जाती है हेलोजन सेटअप के अंदर। एग्जॉस्ट के लिए आपको यहाँ मिल जाता है और इसके रियर कैमरे की प्लेसमेंट आपको यहाँ मिल जाती है। तो कार की बैक प्रोफाइल कुछ ऐसी देखने मिलती है ओवरऑल, और इसकी साइड प्रोफाइल कुछ ऐसी देखने मिलती है। यहाँ पे आपको 200 सौ mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। रियर के अंदर डिस्क ब्रेक, फ्रंट के अंदर आपको डिस्क ब्रेक मिलते हैं। टायर प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे मिलता है दो सौ पंद्रह साठ आठ सत्रह, सत्रह इंच का इस टाइप का आपको एलॉय व्हील मिल जाता है। इसके मिडल वाले डोर की बात करें तो ये इतना वाइड ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको इसके अंदर एडिशनल कर्टन्स मिल जाते हैं, कुछ इस टाइप से आप लगा सकते हैं। यहाँ पे विंडोज़ के लिए कंट्रोल है। यहाँ पे आपको लाइट मिल जाती है इसके अंदर वाइट लाइट के साथ में। यहाँ पे आप पकड़ के डोर को बंद कर सकते हैं। लेबर मिल जाता है ओपन करने के लिए। स्पीकर रिप्लेसमेंट, वन लीटर की बोतल के लिए स्पेस। अब बात करते हैं इसकी मिडल सीट के बारे में। तो मिडल सीट आपको सिक्स वे एडजस्ट मिल जाती है। इसके अंदर सीट को आगे पीछे कर सकते हैं, कुछ इस टाइप से आप रिक्लाइन कर सकते हैं, और जब ये अप रहेगी तो कुछ इस टाइप से रहेगी। तो इतना इसको आप रिक्लाइन कर सकते हैं। एडजस्टेबल हेडरेस्ट के लिए मिल जाते हैं दो, एक इधर एक आपको यहाँ मिल जाता है। और ऊपर से रूफ कुछ ऐसी देखने मिलती है, सेम टू सेम आपको उधर भी कंट्रोल मिल जाते हैं। इसके ड्राइवर साइड चलते हैं। यहाँ पे आपको कीलेस एंट्री के लिए बटन मिल जाता है, जिससे आप कार को लॉक और अनलॉक कर सकते हैं। लॉक अनलॉक पे मिरर ऑटोमेटिक फोल्ड भी हो जाएंगे और अनफोल्ड भी हो जाएंगे। और यहाँ पे इंडिकेटर लाइट मिल जाती है, बॉडी कलर आपको डोर हैंडल मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको आधे पार्ट पे बॉडी कलर मिलेगा और ऊपर साइड में आपको क्रोम मिल जाता है। ऊपर की साइड में आपको रूफ रेल मिल जाती है। और इसकी फ्रंट डोर की बात कर लेते हैं तो ये इतना वाइड ओपन हो जाता है। यहाँ विंडोज़ के लिए कंट्रोल मिल जाता है फ्रंट के अंदर, जिसके अंदर वन टच ड्राइवर साइड मिलता है डाउन के लिए, अप के लिए, बाकी आपको नॉर्मल मिलते हैं। पीछे वाले विंडो को आप लॉक कर सकते हैं, जब पीछे बच्चे बैठते हैं तब यहाँ से डोर को पकड़ के बंद कर सकते हैं। डोर लीवर मिल जाता है, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फोल्ड अनफोल्ड के लिए मिलता है और एडजस्ट के लिए मिल जाता है। स्पीकर रिप्लेसमेंट यहाँ है, टूटी रिप्लेसमेंट यहाँ मिल जाती है। यहाँ पे आप वन लीटर की बोतल रख सकते हैं, छोटा मोटा सामान और रख सकते हैं। यहाँ पे भी आपको लाइट मिल जाती है। तो चारों डोर्स के अंदर आपको यहाँ पे वाइट लाइट मिल जाती है। यहाँ पे ड्राइवर सीट की बात करें तो ये आपको एट वे एडजस्ट मिलती है, आगे पीछे अप एंड डाउन रिक्लाइन के लिए और एडजस्टेबल हेडरेस्ट के लिए। को पैसेंजर सीट मिलती है आपको सिक्स वे एडजस्ट के अंदर। अब कार के फ्रंट की तरफ चलते हैं, फिर आगे बात करते हैं। तो कार का फ्रंट लुक कुछ ऐसा देखने में मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं इसकी मैन्युफैक्चरिंग वारंटी के बारे में। तो तीन साल की आपको वारंटी मिलती है अनलिमिटेड किलोमीटर के साथ में, अप टू चाहे तो आप एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। तो यहाँ पे मिल जाती है एलईडी कनेक्टिंग डीआरएल, जस्ट नीचे आपको इंडिकेटर लाइट मिल जाती है, वो भी आपको एलईडी मिल जाती है। यहाँ पे हाई और लो बीम के लिए आपको रिफ्लेक्टर बेस मिलता है एलईडी सेटअप ऑटोमेटिक हेडलाइट के साथ में। तो कार की ग्रिल कुछ ऐसे देखने मिलती है। यहाँ पे नंबर प्लेट की प्लेसमेंट और लेफ्ट साइड के अंदर आपको मिल जाता है इसके टोइंग हुक के लिए। और इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 50 लीटर का आपको डीजल का टैंक मिल जाता है। मैंने अभी ओपन कर रखा है, मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो ये ऐसे कुछ ओपन होगा इन साइड से। यहाँ पे आपको डीजल के लिए मिल जाता है और यहाँ पे डी ई एफ के लिए मिल जाता है, जो आपको कुछ टाइम तक बाद अपने आप इसके अंदर फिल करवाना पड़ेगा एक सर्टन लेवल से कम होने के बाद। अगर उसको टाइम टू टाइम आप रिफिल नहीं करवाएंगे तो आपका इंजन भी सीज हो सकता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आप कार के कैबिन के अंदर चलते हैं, फिर इसके इंटीरियर के बारे में बात करते हैं। कार का डैशबोर्ड कुछ ऐसा देखने के लिए मिलता है। इसके इंटीरियर कलर की बात करें तो ड्यूल टोन में आपको इंटीरियर मिल जाता है ब्लैक एंड ब्राउन के अंदर। यहाँ पे आपको दो स्क्रीन मिल जाती है, राइट साइड के अंदर आपको डिजिटल क्लस्टर मिलता है और लेफ्ट साइड के अंदर टच स्क्रीन मिल जाता है। तो टच स्क्रीन की बात करें तो यहाँ पे आपको 10.25 इंच की टच स्क्रीन मिलती है। इसके अंदर एप्पल कारप्ले, एंड्रॉइड ऑटो मिल जाता है जो आपको यूएसबी चलाना पड़ेगा, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है, एफएम रेडियो मिल जाता है, नेविगेशन और आपको मैप मिल जाता है। इस वेरिएंट के अंदर चार स्पीकर, दो आपको ट्विटर मिल जाते हैं। यहाँ पे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन आ जाएंगे, map, navigation, phone, phone projection, voice memo, climate, Jio Saavn, settings, media, radio, quiet mode और आपको यहाँ पे वेट मोड के लिए मिल जाता है। यहाँ पे ब्लू लिंक के लिए नोटिफिकेशन और आपको यहाँ पे मैनुअल के लिए मिल जाता है। इस वेरिएंट के अंदर आपको ब्लू लिंक हो गया, जियो सावन हो गया और मोबाइल एप्लीकेशन के लिए जो ऐप मिलता है वो कुछ टाइम तक फ्री रहने वाला है। उसके बाद आपको रिन्यू करवाना पड़ेगा कुछ चार्जेस देकर। डायरेक्ट आप होम पे जा सकते हैं। टच स्क्रीन जो है काफ़ी स्मूथ है। यहाँ पे आपको मिलता है ट्विटर रिप्लेसमेंट, स्पीकर रिप्लेसमेंट आपको यहाँ मिल जाती है। एडिशनल आपको यहाँ पे सब वूफर के लिए प्लेसमेंट दे रखी है, आप कंपनी से आफ्टर मार्केट इंस्टॉल करवाना चाहें तो आप वो करवा सकते हैं। जस्ट नीचे यहाँ पे आपको मिल जाता है ड्यूल जोन क्लाइमेट कंट्रोल के लिए, एसी हीटर का दोनों काम करेगा। यहाँ से आप टेम्परेचर सेट कर सकते हैं, राइट वाला और लेफ्ट वाला अपने हिसाब से। रियर की एसी आपको ऑन करनी है तो इस बटन से आप कर सकते हैं। जो यहाँ मोस्टली बटन है इसके अंदर 98% जो बटन है ये आपको टच मिलते हैं। कुछ कुछ बटन जो है ये आपको इसके अंदर टच नहीं मिलते, जैसे आपको वॉल्यूम के लिए हो गया, टेम्परेचर सेट करने के लिए हो गया, फाइल ओपन करने के लिए और आपको यहाँ पे टेम्परेचर सेट करने के लिए और हैजार्ड लाइट के लिए बटन। इनकेस आपको यहाँ पर टच स्क्रीन अगर इसकी यूज़ नहीं करनी है तो यहाँ से यूज़ कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको सेटअप, फेवरेट, यहाँ पे सॉन्ग चेंज करने के लिए, हैजार्ड लाइट के लिए यहाँ बटन है, मीडिया, रेडियो, नेविगेशन और आपको मैप के लिए मिल जाता है। यहाँ वॉल्यूम कम ज़्यादा, यहाँ पे आप टेम्परेचर सेट करने के लिए आपको मिल जाता है, फैन की स्पीड कम ज़्यादा, ऑटो के लिए यहाँ पे एसी ऑन करनी है, फ्रंट और रियर के डिफोगर के लिए, सर्कुलेशन को ऑन ऑफ करने के लिए, और ये बटन काम आएगा इनकेस आपने इसके अंदर कोई यूएसबी लगा रखी है, उसके अंदर कोई फाइल ओपन करनी है तो इस बटन से आप इजीली कर सकते हैं। जस्ट नीचे यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जर मिल जाता है, टाइप ए मिल जाता है यूएसबी पोर्ट के साथ में, ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट, यहाँ पे टाइप सी मिल जाता है फास्ट चार्जर साथ में। यहाँ पे आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाता है रिवर्स के साथ में, सॉफ्ट लेदर का यहाँ पे यूज़ करा गया। अगर इसका बैक कैमरा आपको डायरेक्ट एक्सेस करना है तो इस बटन से आप इजीली कर सकते हैं, कुछ इस टाइप से। कैमरे क्वालिटी कुछ ऐसी मिल जाती है, इसके अंदर आपको जूम इन और जूम आउट के लिए मिल जाता है। सेटिंग्स के अंदर जाके अपने हिसाब से आप चीज़ें चेंज भी कर सकते हैं। जस्ट यहाँ पे आपको देख सकते हैं, यहाँ पे सिल्वर फिनिश का यूज़ करा गया और इस पैनल पे आपको देख सकते हैं पूरा पियानो ब्लैक का यूज़ करा गया। यहाँ पे दो कप होल्डर, हैंड ब्रेक की प्लेसमेंट, यहाँ पे आर्मरेस्ट मिल जाता है जिसको आप आगे पीछे कर सकते हैं। इसके अंदर कुछ ऐसा स्पेस मिल जाता है। इस वेरिएंट के सेफ्टी वाइज फीचर्स की बात करते हैं, एक बार कैमरा बंद करते हैं तो इसके अंदर आपको ओवर स्पीड वार्निंग मिल जाती है जो बीप करता है 80 पे, 120 पे कार कंटिन्यू बीप करती है। सातों पैसेंजर के लिए आपको सीट बेल्ट वार्निंग मिल जाती है। टायर प्रेशर मॉनिटर आपको यहाँ मिल जाता है, अभी मैं दिखा भी दूंगा। पीछे साइड में आपको यहाँ पे तीनों पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट पॉइंट और लास्ट वाले के लिए भी सीट बेल्ट पॉइंट मिल जाता है। चाइल्ड लॉक के लिए यहाँ मिल जाता है, सीट के लिए आपको अनोच पॉइंट मिल जाता है।
इसके अंदर ब्रेकिंग एंड ट्रैक्शन की बात करूँ, कार के अंदर एबीएस मिलता है, ईबीडी मिल जाता है, ईएसपी मिल जाता है, electronic stability program, hill down मिल जाता है और ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम मिल जाता है। इस वेरिएंट के अंदर आपको टोटल सिक्स एयरबैग मिल जाते हैं, तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट हो जाता है। यहाँ पे आईआरएम की बात करें तो ये आपको ऑटो डिम के साथ मिल जाता है, एसओएस के लिए, टोइंग के लिए, ब्लू लिंक के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको सनग्लास होल्डर मिल जाता है, यहाँ पे आपको वॉइस कमांड के लिए माइक, यहाँ पे सातों पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट लाइट, इसको आप बंद करना चाहें, पर्टिकुलर डोर पे रखना चाहें और पर्टिकुलर सारी लाइटें ऑन करना चाहें तो कुछ इस टाइप से कर सकते हैं। और पर्टिकुलर आपको एक ऑन करनी है तो वो भी कर सकते हैं, एलईडी लाइट के अंदर ये मिल जाती है। यहाँ पे आपको वेंटी मिरर मिलता है, इस साइड मिल जाता है आपको टोल रिसीव के लिए, इधर आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता है। यहाँ पे आपको विंडोज़ के लिए कंट्रोल है, डोर को पकड़ के बंद करने के लिए है, डोर ओपन करने के लिए लीवर है, स्पीकर प्लेसमेंट, वन लीटर के बोतल की स्पेस। ग्लव बॉक्स की बात करें तो ऐसा कुछ इसके अंदर स्पेस मिल जाता है, साथ साथ ही आपको कूल मिल जाता है। यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाता है रबड़ ग्रिप के साथ में, इस पे भी आपको लाइट मिल जाती है, अपना फोन रखना चाहे तो आप रख सकते हैं। और यहाँ पे पियानो ब्लैक का यूज़ करा गया। तो ओवरऑल डैशबोर्ड कुछ ऐसा देखने मिलता है। अब बात करते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील से, तो स्टीयरिंग व्हील आपको टिल्ट और टेलीस्कोपिक मिल जाता है। यहाँ पे आपको लेदर ग्रिप मिल जाती है, इन बटन पे देख सकते हैं पियानो ब्लैक का यूज़ करा गया। ये वाले बटन मिलते हैं आपको मीडिया के लिए, जिसके अंदर voice command, mode, song change करने के लिए, फेवरेट के लिए, फोन उठाने के लिए, वॉल्यूम कम ज़्यादा और म्यूट के लिए मिलता है। इधर मिलता है आपको क्रूज कंट्रोल के लिए, आपको यहाँ पे फाइल के लिए मिल जाता है, जो आपके डिजिटल क्लस्टर है उसके लिए ओके करके आप रीसेट भी कर सकते हैं। अगर इसको ऑपरेट करना है तो इस बटन से आप कर सकते हैं। जैसे अभी देख सकते हैं करंट ट्रिप पे है, सिंस रिफ्यूलिंग और since last reset, auto start stop पे कितनी देर आपने चलाई है, आगे स्लाइड करेंगे तो किस डायरेक्शन में आपकी कार खड़ी है। यहाँ पे यूरिया लेवल देखने के लिए मिलता है और टायर प्रेशर मॉनिटर के लिए मिल जाता है। जैसे आपकी कार चलेगी तो यहाँ पे टायर प्रेशर मॉनिटर पे देखने के लिए मिल जाएगा कितने टायर में हवा है। यहाँ पे मिलता है आपको स्पीड देखने के लिए, इधर मिलता है आरपीएम के लिए, इधर मिलता है इंजन के टेम्परेचर के लेवल, इधर मिलता है फ्यूल के लेवल देखने के लिए मिलता है। और एक सर्टन लेवल से अगर फ्यूल कम हो जाएगा तो उसके लिए लाइट चालू हो जाएगी। आउटसाइड का टेम्परेचर, एग्जैक्ट किलोमीटर, इसके अंदर इंजन के लिए लाइट मिलती है, आपको ऑयल के लिए मिलती है, आपको इसके अंदर बैटरी के लिए, हैंड ब्रेक के लिए, सीट बेल्ट के लिए, ये सारी लाइटें मिल जाती है। ऊपर साइड में आपको डिस्टेंस टू एम्प्टी देखने के लिए मिल जाता है। जैसे आप इसके अंदर फ्यूल भराएंगे तो यहाँ पे आपको रेंज मिल जाती है। तो ऐसा कुछ आपको यहाँ पे क्लस्टर मिलता है और आइडल स्टार्ट स्टॉप के लिए भी यहाँ पे लोगो मिल जाता है। तो ओवरऑल स्टीयरिंग व्हील कुछ ऐसा देखने को मिलता है। और राइट साइड के अंदर आपको यहाँ पे छोटी सी मैग्नेट मिल जाती है जिस पे आप अपनी फैमिली की फोटो लगा सकते हैं। अगर आप बार बार मेडिसिन लेना भूल जाते हैं तो वो भी लगा सकते हैं, पर शर्त ये है उसके अंदर भी मैग्नेट होना कंपलसरी है। जस्ट इस साइड देख सकते हैं, यहाँ पे इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन है, ट्रैक्शन ऑफ करने के लिए है, आइडल स्टार्ट स्टॉप के लिए है, लाइट के लेवल सेट करने के लिए, फ्यूज बॉक्स के लिए और आपको हुड ओपन करने के लिए। और इसका फ्यूल टैंक ओपन करना है तो वो यहाँ से कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं आपको प्रॉपर डेड पेडल मिलता है, क्लच, ब्रेक और एक्सीलेटर के लिए मिल जाता है। सीट देख सकते हैं मैंने ऑल दो पूरी पीछे कर रखी है, तो यहाँ पे मुझे नी रूम अच्छा खासा, थाई सपोर्ट अच्छा खासा, हेड रूम अच्छा खासा। मेरी हाइट फाइव इलेवन है तो मैं आगे वाली सीट पे काफ़ी कंफर्टेबल हूँ और यहाँ पे कुशनिंग भी अच्छी खासी मिल जाती है, तो मुझे यहाँ पे विजिबिलिटी में कोई दिक्कत नहीं है। साइड ओवर देख सकते हैं, विंडोज़ एरिया काफ़ी यूज मिलता है और विंडशील्ड एरिया भी काफ़ी यूज मिलता है, तो जल्दी से आपको इसके अंदर घुटन महसूस नहीं होगी। अब चलते हैं इसकी मिडल वाली सीट पे कैसा क्या स्पेस मिलता है उस बारे में बात करते हैं। एक चीज़ और जल्दी जल्दी में बताना भूल गया, फ्रंट और रियर के वाइपर के कंट्रोल आपको यहाँ मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको लाइट के लिए कंट्रोल मिल जाते हैं इंडिकेटर के साथ में।
ऑटो पे रखना है, डीआरएल चालू करनी है, हाई बीम ऑन करना है, उसके लिए यहाँ पे कंट्रोल मिल जाते हैं। कार की मिडल सीट पे मैं आ चुका हूँ। यहाँ देख सकते हैं नी रूम अच्छा खासा मिल रहा है। ये सीट जो है मैंने मेरी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर रखी है। मेरी हाइट फाइव इलेवन है। ये सीट मैंने पूरी पीछे कर रखी है और रिक्लाइन भी कर रखी है। तो ऐसा कुछ यहाँ पे नी रूम मिलता है। ओके ओके, इधर नी रूम अच्छा खासा मिलता है। ये थाई सपोर्ट अच्छा खासा है, हेडरूम अच्छा खासा है। मेरी हाइट फाइव इलेवन है तो मैं पीछे वाली सीट पे काफ़ी कंफर्टेबल हूँ। इसकी मिडल सीट पे यहाँ पे एसी वेंट्स के लिए मिल जाता है, कुछ इस टाइप से ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पे फ़ोन रखने के लिए स्पेस है, दो आपको टाइप सी मिल जाते हैं, फास्ट चार्जर साथ में, ना के बराबर आपको हम्प मिल जाता है। यहाँ स्पेस की बात करूँ तो तीन अडल्ट आप इजीली बैठ सकते हैं। अगर मीडियम हेल्थ के होंगे, लार्ज हेल्थ के होंगे तो दो अडल्ट और एक आप बच्चा बैठा सकते हैं ईजिली। यहाँ पे आपको फ्रंट के अंदर सीट बेल्ट एडजस्टेबल मिल जाती है लेफ्ट और राइट के अंदर। यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता है, इधर आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता है बोथ साइड के अंदर। यहाँ पे आपको लाइट मिल जाती है कैबिन के लिए जो पर्टिकुलर ऐसे ऑन कर सकते हैं, ये एलईडी लाइट मिल जाती है आपको। यहाँ पे आपको लीवर मिल जाता है ओपन करने के लिए, विंडोज के लिए कंट्रोल, स्पीकर की प्लेसमेंट, वन लीटर के लिए बोतल के लिए स्पेस मिल जाता है। तो यहाँ पे स्पेस अच्छा खासा मिल जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। साथ साथ आपको लेफ्ट वाली सीट और राइट वाली सीट जो है फ्रंट वाली, यहाँ पे आपको ट्रे मिल जाती है, कुछ इस टाइप से आप ओपन कर सकते हैं। इनकेस आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं तो यहाँ पे आप अपना लैपटॉप रख सकते हैं। अगर खाना वाना खाना चाहें तो वो भी आप इजीली रख सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, दोनों सीट के अंदर मिल जाता है, तो आप ईजिली बैठ के चल सकते हैं आराम से पीछे वाली सीट पे। तो यहाँ पे पीछे से कार का डैशबोर्ड कुछ ऐसा देखने मिल जाता है। अब चलते हैं इसके इंजन बे की तरफ में, फिर इसके इंजन के बारे में बात करते हैं। कार का हुड ओपन होने के बाद देख सकते हैं इंजन भी कुछ ऐसा देखने मिलता है। ऊपर साइड में आपको इंसुलेशन मिल जाता है। इंजन आपको नीचे से पूरा पैक मिल जाता है। इंजन की बात करें तो ये बी एस सिक्स फेस्ट वाला है फ्रंट व्हील ड्राइव के साथ में। इंजन की बात करें तो पंद्रह सीसी का आपको इंजन मिलता है फोर सिलेंडर के साथ में, जो पावर प्रोड्यूस करता है एक सौ चौदह बी एच पी। टॉर्क की बात करें तो दो सौ पचास न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। अगर इसकी एवरेज की बात करूँ तो आराम से इसको सिटी के अंदर चलाएंगे आप, नॉर्मल स्पीड पे, हाई एक्सेलरेशन नहीं करेंगे तो यहाँ पे आप चौदह से पंद्रह का एवरेज निकाल सकते हैं, क्योंकि डीजल इंजन है। और हाईवे पे लेके जाएंगे तो एटीन प्लस का आप एवरेज निकाल सकते हैं ईजिली। वो आपके चलाने पर डिपेंड करेगा और रोड की कंडीशन पर डिपेंड करेगा। तो ओवरऑल इंजन में कुछ ऐसा देखने मिलता है, नीट एंड क्लीन। हुड को करते हैं बंद, फिर कार की एक्स प्राइस की बात करते हैं। अब बात करते हैं कार की एक्स प्राइस की। तो all new Hyundai Alcazar Prestige वाला वेरिएंट है, डीजल के अंदर, मैनुअल ट्रांसमिशन के अंदर, सेवन सीटर के अंदर। इसकी एक्स प्राइस मिलती है आपको seventeen lakh seventeen thousand nine hundred rupees ex showroom Udaipur Rajasthan के अंदर। अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो को अपन यहीं एंड करते हैं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.